कांग्रेस लोकसभा चुनाव में किन मुद्दों को प्रमुखता से उठाएगी, इस बारे में खास बातचीत की हमारे संवाददाता ने कांग्रेस विधायक जयतीरथ दहिया से।
लोकसभा चुनाव में किन मुद्दों को लेकर जाएगी, इस समय मेरे साथ हैं कांग्रेस विधायक जयतीरथ दहिया, इनसे जानते हैं। जी दहिया जी।
ऐसा अनिल जी कि 2014 में BJP ने जो चुनावी वायदे किए थे, उन चुनावी वायदों में से एक सौ चौवन वायदे किए थे अपने मैनिफेस्टो में, और एक सौ चौवन वायदों में से एक भी वायदा पूरा नहीं किया। उन्होंने जो ये मात्र जुमले साबित हो गए सारे। जो इनके रोजगार की बाबत जो घोषणाएं थी, पंद्रह लाख रुपए लाने की घोषणाएं थी, किसानों के कर्ज माफ करने की घोषणाएं थी, किसानों को फसल की उचित कीमत दिलाने की जो घोषणाएं थी, वो सारी महज जुमले साबित हुए और अच्छे दिन का जैसे वायदा किया था, इनका कोई भी वायदा पूरा नहीं हुआ। दूसरा, एक सर के बदले में दस सर लाने का मोदी जी का वायदा था, वो भी इनका झूठा साबित हुआ। तो अब हमारा पहला का जो मुद्दा बनेगा, एक तो ये कि BJP की विफलताओं को, BJP जिस तरह से विफल हुई है वो अपने वायदे पूरे करने में, एक तो हमारा मुद्दा होगा ये।
दहिया साहब, आपने ये तो बता दिया कि भाजपा सरकार की विफलताओं को उजागर करेंगे लोकसभा चुनाव में, लेकिन ये नहीं बताया कि कांग्रेस किन मुद्दों को लेकर जाएगी जनता के बीच।
हम जनता के बीच अनिल जी जो मुद्दे लेके जाएंगे उसमें एक मुद्दा तो ये होगा कि हम किसानों को की फसल के उचित दाम उनको दिलाएंगे। स्वामीनाथन की रिपोर्ट के मुताबिक उनको हम डेढ़ गुना, उनको लागत के हिसाब से उनको डेढ़ गुना कीमत दिलाएंगे। और दूसरा, हम उनको जो ये सरकार ने युवाओं को हम रोजगार दिलाएंगे। और तीसरी बात जो है वो कर्जा माफ़ी की है कि किसानों, आज किसान कर्ज माफ़ी की वजह से, कर्जे की वजह से आत्महत्या कर रहे हैं। हम, हमारी सरकार सत्ता में अगर आती है पार्टी, तो हम किसानों के कर्जा माफ़ करेंगे। जैसे पहले हमने एक एक हफ्ते में दस दस दिन के अंदर इन तीन स्टेटों में करके दिखाया है, राहुल जी ने तीन स्टेटों में, राजस्थान में, कर्नाटक में और मध्य प्रदेश में जिस तरह से कर्जा माफ़ किया है, उसी तरीके से हम हरियाणा में भी करके दिखाएंगे।
दहिया साहब, आपने कहा था कि महंगाई का मुद्दा है, लोकसभा चुनाव में प्रमुखता से उठाएंगे, लेकिन आज जो आपने मुद्दे गिनाए हैं उसमें तो महंगाई का मुद्दा आपने गायब कर दिया है। क्या महंगाई के मुद्दे से कांग्रेस भाग गई है क्या?
नहीं नहीं अनिल जी, ऐसी बात नहीं है। महंगाई का मुद्दा भी हम जोर शोर से उठाएंगे। आज जनता जो है महंगाई की वजह से त्राही त्राही कर रही है। हर एक वस्तु के दाम बहुत ऊंचे आसमानों को छू रहे हैं, खासतौर पे पेट्रोल और डीजल के दाम। पेट्रोल और डीजल के दाम अब भी काफ़ी ऊंचे हैं और उसकी वजह ये है कि BJP की सरकार अपने पिछले टेन्योर में उनतीस देशों में डीजल और पंद्रह देशों में पेट्रोल बेचती रही है। वहाँ जो डीजल इन्होंने बेचा है, उस वहाँ तो इन्होंने बेचा है चौंतीस रुपए के हिसाब से डीजल और सैंतीस रुपए के हिसाब से पेट्रोल। और हमारे देश में ये तकरीबन दुगने रेट पर हमें यहाँ जनता को अवेलेबल होते हैं। तो हम इस पे हमारे अगर पार्टी सरकार सत्ता में आती है तो हम इसको जीएसटी के दायरे में लाएंगे और इस पे वैट भी हटाएंगे ताकि इस पे लोगों को सस्ता मिले।
दहिया साहब, लेकिन भाजपा तो कहना है कि देश की सुरक्षा के आगे दूसरे जो मुद्दे हैं मायने नहीं रखते।
सुरक्षा का जो मुद्दा है उसमें हम उनके साथ हैं। राष्ट्र पे अगर कोई विपत्ति आती है तो कांग्रेस पार्टी भी उनके साथ खड़ी है, लेकिन हम कोई किसी नौटंकी में हम BJP का साथ देने को तैयार नहीं। मैंने ये आपको पहले भी कहा था कि कोई झूठी अगर कोई सेना की वीरता के नाम पर अगर कोई राजनीति करता है तो वो बिल्कुल गलत है। और जो सेना जो काम करती है उसका फायदा अगर वो BJP, आप देखिए ना कि सेना ने जो काम किया है, हवाई सेना ने या थल सेना ने जो काम किया है वो किसी पार्टी के लिए नहीं कर रखा, वो देश के लिए कर रखा है और सारा देश उनका इस बात पे सम्मान करता है। तो ये कोई किसी BJP के लिए नहीं कर रखा कि BJP इसका फायदा उठाए, ये सारी देश के लिए है।
ये थे मेरे साथ कांग्रेस विधायक जयतीरथ दहिया। इन्होंने कहा है कि लोकसभा चुनाव में कांग्रेस भाजपा की विफलताओं को उजागर करेगी। इसके साथ साथ इन्होंने कहा है कि कांग्रेस अगर सत्ता में आती है तो आते ही कर्जा माफ, हर परिवार को रोजगार और इसके साथ साथ महंगाई को कम करेगी और तेल और डीजल की कीमतों को जीएसटी के दायरे में लेकर आएगी। कैमरामैन संजय के साथ अनिल कुमार, टोटल न्यूज, चंडीगढ़।